Welcome back जी Rising Pakistan के सेट को चार चांद लगे। चार चांद इसलिए कि जब ये टेबल आ जाते हैं, यहाँ पे काउंटर आता है, इसके ऊपर हम देखते हैं रंग बिरंगी चीज़ें, इतने अच्छे अच्छे कलर्स बिखरे हुए होते हैं, इतना प्यारा आर्ट होता है। आज उस सब आर्ट में से आपको क्या सिखाएंगी रुबाब? अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं?
बिल्कुल ठीक है हम दोनों भी। और अभी भी देख रहे हैं हम कलर्स की बात करते हैं, अभी भी डिफरेंट कलर्स बिखरे हैं टेबल पे।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली रंगों की दुनिया में रहती है रुबाब, है ना जी?
बिल्कुल ऐसा ही है।
ब्यूटीफुल लाइफ you have.
<laughs> आज हम बात करेंगे दो मूवमेंट्स के बारे में जो कि एक 1950s में आई थी, mid to late 1950s, that was pop art movement. और जो दूसरी मूवमेंट थी वो थी क्यूबिज़म की, वो आई थी तकरीबन कोई ट्वेंटियथ सेंचुरी में। ठीक है, मैंने क्या किया है कि मैंने इन दोनों मूवमेंट से रेफरेंस ले लिया है, इंस्पिरेशन ले लिया है और उनको मैं शीट पे कैसे लेकर आई हूँ। अच्छा, हम ये काम पॉप आर्ट का यूजली देखते हैं डिजिटल काम, और क्यूबिज़म देखते हैं हम ऑयल पेंटिंग्स। अच्छा, जो बल्कि करंट बेस्ड आर्टिस्ट हम सर मंसूर राही का I believe के जो है आज भी वो क्यूबिज़म में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म
इसको ईजाद करने वाला एक बहुत फेमस आर्टिस्ट था पाब्लो पिकासो, उसने क्यूबिज़म पे काम किया था।
हम्म
और जो पॉप आर्ट मूवमेंट थी वो बेसिकली एंडी वॉरहॉल के कुछ स्क्रीन प्रिंट्स थे और उसने इसके ऊपर काम किया था। पॉप आर्ट मूवमेंट आई क्यों थी? वो इसलिए आई थी क्योंकि एडवर्टीज़मेंट के लिए जो है कॉमिक काम किया जाता था, नियॉन कलर्स में काम किया जाता था। उससे ये होता था कि एडवर्टीज़मेंट होती थी और कॉमिक बुक और इलस्ट्रेशंस बनती थी।
ओके।
वहाँ से मैंने इन दोनों चीज़ों का रेफरेंस लिया है और कुछ मैं विजुअल्स आपको दिखाती हूँ। बड़ा स्ट्रेट काम होता था पहले, यानी कि उससे मुराद ये है कि अगर किसी का जैकेट है तो वो एक ही कलर में होना चाहिए। ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं था इस मूवमेंट में।
हम्म
अगर किसी ने ब्लैक जैकेट पहना है तो ज़रूरी नहीं है कि हम उसको ब्लैक जैकेट ही बनाएंगे।
Hmm
अगर किसी का कैप है वो ज़रूरी नहीं है कि एक ही कलर में होगा। मैं उसमें क्या किया कि उसमें हमने उसको डिफरेंट कलर्स में इस तरह से डिफ़ाइन किया।
oh nice.
नाइस।
हर कलर जो है वो एक कलर से डिफरेंट है। जो उसकी जैकेट की स्ट्रिप है वो बिल्कुल मुख्तलिफ कलर्स में है।
हम्म
ये तो माइकल जैक्सन लग रहा है मुझे।
बिल्कुल। <laughs> तो ये जो थी पॉप आर्ट मूवमेंट की एक एग्जांपल है जिसमें उन्होंने क्या किया कि हर स्ट्रिप को, हर एरिया को डिफरेंट कलर्स में डिफाइन कर दिया।
हम्म
ओके।
ठीक है,
ये तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बच्चों को नहीं जब हम देते कि इसको रंग भरिए, है ना?
बिल्कुल यही मैं कहने वाली थी कि हम लोग कहते थे कि नहीं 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 ये गलत हो रहा है, ऐसे नहीं करना।
हाँ।
ऐसे क्यों नहीं करना, ऐसे बिल्कुल कर सकते हैं। हमने उनको बचपन से एक चीज़ फीड की होती है, सिखाई होती है कि एक जैकेट है वो एक ही कलर में चलेगी, सिमेट्री में चलेगी। ऐसा नहीं है, ये एक पूरी मूवमेंट थी और उसके पीछे एक पूरी थ्योरी है और ये बिल्कुल वैलिड है। तो आप बिल्कुल खुल के कलर्स को अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म
इसी तरह से एक और मेरे पास विजुअल है जो कि ये वाला है। इसमें क्या हो रहा है कि क्यूबिज्म से इंस्पिरेशन ली हुई है और स्ट्रिप्स में पेंट हुआ हुआ है। इसमें कोई फ़र्क पता नहीं चल रहा कि पेंट जो है वो बाहर जा रहा है, आँखों में रह रहा है या नहीं रह रहा, बालों में है या नहीं है, फेस में कितनी लाइंस आ रही हैं।
हम्म।
इसको डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप से मैंने उसको डिवाइड कर लिया। रेक्टेंगल, ट्रायंगल, स्क्वायर्स, सर्कल्स, कुछ भी आप कर सकते हैं।
हम्म।
ज्योमेट्रिकल शेप्स बेसिक शेप्स होती हैं, उसमें मैं उसको डिवाइड करके मैंने उस पर डिफरेंट तरह से कलर को अप्लाई किया।
ठीक है।
अच्छा, यहाँ पे आप क्विकली ज़रा क्यूबिज्म को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए, क्योंकि पॉप आर्ट तो हमने समझ लिया, ताकि उसका जो इम्तजाज, उसका फ्यूजन जो है उसको हम ज़्यादा एंजॉय कर सकें।
इसी ठीक है। अच्छा, क्यूबिज्म में ये था कि जो बेसिक ज्योमेट्रिकल शेप्स आई थी, जब जब पेंटिंग होती थी तो हम उस टाइम पे बहुत रियलिस्टिक पेंटिंग नहीं हो रही थी, ठीक है। जिस तरह एक डाली एक आर्टिस्ट था, वो क्या करता था कि वो ड्रीम देखता था और वैसा ही उसको सर्रियलिज्म में पेंट करते था।
हम्म।
अब पिकासो का काम बिल्कुल ही डिफरेंट था। वो क्या करता था कि वो आ, उसकी टू डी फ्लैट काम था, उसका प्रोफाइल फेसेस होते थे, उसके जो आ, उसका जो ह्यूमन एनाटॉमी होती थी वो ब्रेक हुई हुई होती थी। तो उसने उसको क्या किया, उसने उसको क्यूबिज्म में किस तरह से डिवाइड किया कि बेसिक जो ज्योमेट्रिकल शेप्स हैं, जो मैंने पहले भी मेंशन किया, स्क्वायर, रेक्टेंगल, स्क्वायर, सर्कल्स, उसने वो अपनी पेंटिंग में डिफ़ाइन कर दिए एरियाज़। और उसने अपनी पेंटिंग के थ्रू ये बताया कि ये जो एरियाज़ हैं इनका बराबर होना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, चीज़ वही डिफ़ाइन हो रही है लेकिन हमने उसको ब्रेक कर दिया।
ओके। हम्म।
हम आगे वाले सेगमेंट्स में उन पे ज़रूर मैं आपको बल्कि बताऊंगी भी उस बारे में और उसके कुछ रेफरेंस भी दिखाऊंगी जिससे हम मज़ीद क्यूबिज़म को डिफ़ाइन कर सकते हैं।
बिल्कुल ठीक है। आज हम क्या क्रिएट करने लगे हैं?
आज हम, अच्छा एक और एग्जांपल ये है कि इसमें भी इसी तरह से हो रहा है कि इसमें भी, इस पोर्ट्रेट में भी हमने उसको डिफरेंट स्ट्रिप्स में डिवाइड कर लिया है। उसके जो बाल हैं, उसका जो फेस है, उसमें बहुत सारे कलर्स आ रहे हैं और मैंने उसको डिफरेंट कलर्स में डिवाइड कर लिया है। और इसकी एक और एग्जांपल जो है वो मेरे पास ये वाली है।
इतना कलरफुल बॉब मार्ले मैंने पहली दफ़ा देखा।
<laughs> अच्छा, ये हम लोग क्यों करते थे ये चीज़ें, जब मैंने पहले भी मेंशन किया कि ये आपने फॉर एग्जाम्पल उस वक्त जो एडवर्टीज़मेंट होती थी वो इन कलर्स के ऊपर बेस्ड थी। फॉर एग्जांपल कि अगर किसी ने एक बॉटल को सेल करना है तो हम उस बॉटल के ऊपर डिफरेंट कलर्स अप्लाई करेंगे और उसको एक जगह पे बैनर लगा देंगे, तो वो अनइंटेंशनली बहुत ही आई कैचिंग हो जाएगी और लोग उसको बार बार रुक के देखना पसंद करेंगे।
हम्म।
ठीक है।
अच्छा, ये भी अब जो मैरिलिन मनरो है, ये भी बहुत अच्छी एक एग्जांपल मैं इस वक्त देख रहा हूँ क्यूबिज्म और पॉप आर्ट की।
बिल्कुल पॉप आर्ट की, बिल्कुल, तो
अच्छा, आज का फिर हमारी असाइनमेंट यही है कि हम इस तरह का आर्ट घर में क्रिएट करने जा रहे हैं।
बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अच्छा, अब ये मेरे पास एक हाफ पोर्ट्रेट हुआ हुआ है which is half done for quick results, और इसको मैं बाकी अभी कंप्लीट करने जा रही हूँ, ठीक है।
ओके ओके
इसमें मैंने क्या किया कि मैंने उसके फेस पे डिविजन्स कर लिए हैं। देखें इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि मैंने उसकी आंखों पे स्पेसिफिक डिवीजन करनी है। इससे कतन कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसके चेहरे में कितने रंग आ रहे हैं, उसका स्किन जो टोन है वो बेज होना चाहिए, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने उसको डिफरेंट शेड्स में डिफ़ाइन कर लिया और अब मैं उसके जो बाल हैं उसमें भी इसी तरीके से कलर करूँगी और उससे एक पॉप आर्ट की एक अच्छी एग्जांपल। और मैं आपको सजेस्ट ये करूँगी कि अपने सेल्फ पोर्ट्रेट की ड्राइंग करें अपने, हाँ बिल्कुल, और अपने कोई भी प्रिंट आउट्स या कुछ भी आप जो भी करना चाह रहे हैं, पोर्ट्रेट इसके ऊपर बहुत अच्छा, बहुत ही मज़ेदार लगता है,
अच्छा।
हम्म।
तो इसको ज़रूर अटेम्प्ट करें। ये एक बहुत ही अच्छी एग्जांपल है। इसमें हमने रेफरेंस जो लिया हुआ है वो क्यूबिज़म और पॉप आर्ट का मिक्स है। उस एरा से हमने कैसे इंस्पिरेशन ली है वो ये काम जो है डिफाइन करेगा। तो अब ये मैं इसको इस तरह से
अब आप देखिए रुबाब किस तरह से आ, उसको कलर करती जा रही है।
इसके अंदर कलर्स,
अच्छा ये आ, मेरा ख्याल है उस बड़ा प्रेजेंट मोमेंट वाला आर्ट है कि इसको आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं कि प्लान करें, उसी वक्त करते गए करते गए जहां जी किया रंग बदल दिया, या इसको भी प्लान किया जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें आप अगर तो आप ज्योमेट्रिकल शेप्स करना चाह रहे हैं तो आप उसको बाकायदा ड्रॉ भी कर सकते हैं, और अगर आप जनरली वैसे ही आपका जहाँ पे एक पैच पे आपको कलर अप्लाई करने के बाद you feel कि अब हमने कोई और कलर अप्लाई करना है, तो आप उसको कोई प्लान करने की उसको ज़रूरत नहीं है, आप उसको कहीं पे भी चेंज कर सकते हैं।
हम्म, क्या पूछने का मकसद ये है सिर्फ कि इसकी कोई टेक्निक तो नहीं है ना कि इतना क्यूब्स, क्योंकि आप कह रही हैं कि क्यूबिज्म को हम यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं, तो वहीं पर कोई ऐसा नहीं है कि अच्छा आंखों पे ऐसे होना चाहिए, फेस पे ऐसे होना चाहिए, ऑलरेडी आप डिवीजन कर रहे हो।
नहीं, इसकी बिल्कुल कोई टेक हम्म। बिल्कुल, इसमें कोई इस तरह की रिस्ट्रिक्शन नहीं है। यही जो है, यही इसकी आ, काम की जो खूबसूरती है वो ये है कि इसमें हमारी, अच्छा ये काम ना हम यूजुअली डिजिटल देखते हैं, लेकिन अब बीइंग एन आर्टिस्ट मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि इसको जो लोग देख रहे हैं उसको हम इसी तरह मार्कअप करें एक पेपर के ऊपर और उसको आप मैनुअली करें, मैनुअली अटेम्प्ट करें, जैसे कि अभी मैंने इसको मार्कर्स के साथ किया है।
ठीक है। हम्म। ओके। हम्म।
क्योंकि जो मैनुअल काम का लुत्फ है ना जी, वो डिजिटल डिजिटल दुनिया का जिस तरह, अब मैं लफ्ज़ फेक इस्तेमाल करूंगा तो फिर बहुत से लोग कहेंगे नहीं नहीं फेक नहीं, उसके अंदर भी एक आर्ट है।
वो नहीं है।
हम्म।
फेक तो maybe is not an appropriate term to define digital art, उसके वो भी एक बहुत खूबसूरत और मज़ेदार चीज़ है, लेकिन जो उसके अंदर एक ह्यूमन एलिमेंट है ना, वो मुझे मिसिंग नज़र आता है। तो जनाब रुबाब जब तक ये अपनी पेंटिंग बना रही है, हम एक दफ़ा फिर आपको कैमरा टू पे साथ साथ, बेशक लॉन्ग शॉट पे ही सही, हम आपको साथ साथ दिखाएंगे कि आप भी अगर अब बॉब मार्ले को आप उठा लें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है सभी।
हम्म। बिल्कुल जी।
बिल्कुल।
और हम ये बताएंगे जी इस तरह की आ, का आर्ट जो है आज रुबाब आपको एक्सप्लेन कर रही हैं कि क्यूबिज्म और पॉप आर्ट जिसमें बहुत ज़्यादा नियॉन ब्राइट कलर्स यूज़ होते हैं, आ, उनका इस्तेमाल करके आप अपना पोर्ट्रेट, अपनी तस्वीर, उसका तरीक़ा भी यही है कि बेशक थोड़ा सा अपनी ओरिजिनल तस्वीर को लें, अपने आप को
हम्म।
कोई ड्राइंग, हाँ बिल्कुल, कोई ड्राइंग करना चाहे तो बेशक उस पर आप ड्राइंग करें।
स्केच करें, है ना जी?
अगर आप उसका प्रिंट आउट लेना चाह रहे हैं तो आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं।
और इसमें यह है कि कलर्स की रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो क्यूबिज्म था वो बेसिकली ऑयल पेंटिंग के ऊपर अटैम्प्ट होता था, लेकिन हम मार्कर्स यूज़ कर सकते हैं, oil pastels, dry pastels, colour pencils, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं।
अब, अब, अब मैरिलिन मनरो के बाल इतने खूबसूरत थे कि वो अब ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं, मतलब वो चली जा रहे हैं, चली जा रहे हैं।
<laughs> नहीं, हम इसको थोड़ा सा बस और करेंगे ताकि ये
अच्छा जी,
मैं इमेजिन कर रही हूँ कि इस वक्त आ-, आपका और मेरे, क्योंकि हमें हमेशा शौक है ना अपनी ए-, एक पिक्चर देखने, अगर आप स्केचिंग, स्केच, स्केच का प्रिंट आउट लेके उसके बाद हम अगर अपने ऊपर कलर्स करना शुरू कर दें
it's ऑलमोस्ट डन।
एग्जैक्टली।
अपनी शक्ल पे, तो आप सोचें हम कैसे लग रहे होंगे।
और ये तो ज़िंदगी आसान कर दी है रुबाब ने कि वो कहती हैं कि इसमें कोई सही और गलत नहीं है, कोई
<laughs>
बिल्कुल ऐसा ही है।
स्किन टोन का मसला नहीं है, बाल नीले पीले, आजकल तो वैसे भी नीले पीले बालों का बड़ा
फैशन है।
रवाज है।
फैशन है।
<laughs>
तो आप इस तरह की चीज़ अटैम्प्ट करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर पे आप हमेशा रुबाब जो आपको सिखाती हैं आप उसको फिर अटैम्प्ट करते हैं और बेशुमार घरों में इस वक्त आर्ट वर्क यूज़ हो रहा है। तो इस तरह का आर्ट वर्क भी आपने हमें बना के भिजवाना है, उसकी तस्वीर खींच के या उसको अपनी दीवार पे घर में आवेज़ा करके हमें आपने बतलाना है।
बिल्कुल ठीक है, मुझे लगता है ये एक्टिविटी हम दोनों को भी करनी चाहिए, या, या अगर हमारे स्केचेस पे कोई और भी एक्टिविटी करके भेजे तो ये भी बहुत अच्छा होगा कि है ना, आप, आप किस तरह से क्रिएट कर रहे होते हैं, बड़ा मजा आएगा देखने पे।
हाँ बिल्कुल करनी चाहिए, ठीक है, that's a good idea, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
काम कैसे हमने अपने प्लेट से उधर दे दिया।
हाँ एग्जैक्टली। तो और आता क्या आपको सबीन, और सीखा क्या है तुमने जिंदगी में?
<laughs>
<laughs> तो ये भी एक आर्ट है बिल्कुल।
ये एक आर्ट है, ये भी एक आर्ट है।
अब ये रुबाब एक और आर्ट की माहिर है और हम एक और आर्ट के माहिर हैं,
बिल्कुल, अब ये इट्स
ये
है ना जी?
बिल्कुल, अब ये जो है ना, मैंने क्या किया है कि इस पोर्ट्रेट में इसको तकरीबन, अब आप जितना चाहें इसको फिल कर सकते हैं,
<laughs> हम्म,
हम्म,
इस पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप इसमें क्यूब्स पे काम कर सकते हैं, सर्कल्स बना सकते हैं, लाइन ड्राइंग कर सकते हैं। मैंने इसको बहुत ही क्विक रिजल्ट के लिए फटाफट अब मार्क करके बता दिया है कि जिस तरह से उसके बाल थे, मैंने एक मेजर आउटलाइन दे दी है ब्लैक कलर की, बिल्कुल एक मेजर सी आउटलाइन है जिसमें पता चल रहा है कि यहाँ पे उसके बालों की थिकनेस आ रही है।
हम्म,
फेस पे और बाकी कहीं पे भी आपको you don't need to mention any specific colour, हम डिफरेंट कलर्स पे प्ले करेंगे और यही जो है इसकी पॉप आर्ट की खूबसूरती है। मैंने उस एरा से पॉप आर्ट और क्यूबिज्म दोनों को से इंस्पिरेशन लिया और उसको मैंने एक शीट के ऊपर इस तरह से डिफाइन किया।
Very nice, very nice, very nice
जबरदस्त।
Thank you.
Rubab, thank you very much. बहुत ही uh, मतलब ऐसा ऐसा आज का सेशन था कि बस मेरा दिल कर रहा है अभी ब्रेक में हम भी कलर्स पकड़ के कुछ ना कुछ क्रिएट करें, कुछ ना कुछ शुरू करें।
क्रिएट, क्रिएट करें कुछ ना कुछ।
आप भी हमें अपनी आ, अपना आर्ट वर्क जो है वो ज़रूर भिजवाइएगा। हम चल के लेंगे अब एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अब्दुल्ला भाई हमारे साथ हैं और अब्दुल्ला भाई आज चिप्स डलवाने वाले हैं।
हम्म।
हाँ जी, वो वक्त गए कि चिप्स उठा के अब टाइलें डलवाओ। अब अब्दुल्ला भाई कहते हैं अब टाइलें उठा के चिप्स डलवाओ। दोबारा से चिप्स इन हो गए हैं कंस्ट्रक्शन मटेरियल में। इस हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट है जो हम इस ब्रेक के बाद अनफोल्ड करेंगे।
सबसे पहले पिक्चर्स शामिल करेंगे। शाहिद ने सरगोधा से पिक्चर्स भेजी, आइए देखते हैं। पेंट वेंट इन्होंने कुछ किया, हम इतना जो आर्ट सिखा रहे होते हैं तो उन्होंने कहा कि मैं क्रिएट करके Rising Pakistan को, ओ ये देखें जी।
हम्म हम्म। ये तो मेरा ख्याल है हमारा भाई लोगो चला दिया है, वो सरगोधा की तस्वीर चलानी थी सुधीर, ये आपने गलत स्लाइड इन कर दी है, है क्या वाकई एक्यूरेट है ना अब्दुल्ला?
कितना एक्यूरेट है देखें,
बिल्कुल डेफिनेटली, ये तो बिल्कुल वो
बहुत
ज़बरदस्त।
वाकई वही लग रहा है कि स्लाइड है।
खूबसूरत, वेरी नाइस,
इनफैक्ट जो कलर्स हैं वो भी मैं देख रही हूँ कि किस तरह से सूरज की जो रेज जा रही है वो भी कितनी ज़्यादा एक्यूरेट इन्होंने बनाई है शाहिद ने।
एग्जैक्टली। और ये है शाहिद, आप तो भाई ये इसकी मैं फरमाइश करूंगा कि हमारे पोस्टल एड्रेस पे आप इसे हमें कुरियर कीजिए, जो एक्चुअल आपने ये जो पेंट किया है हम इसको अपने कमरे में आवेजा करना चाहेंगे।
हम्म
जी, और जैसे मैं देख रहा था कि डिटेल्स जो है ना, हर चीज़ की डिटेल उन्होंने जो है ना वो अच्छे तरीके से क्या, बिल्कुल।
घास जो है वो भी बिल्कुल एक्यूरेट वहीं। तो शाहिद वेरी गुड भाई, शाबाश, बहुत मज़ा आया, thank you very much.
बिल्कुल जी। मोहम्मद तनवीर ने हमें एबटाबाद से पिक्चर्स भेजी, आइए देखते हैं क्या भेजा तनवीर ने।
वाह जी वाह, ये तो तनवीर का घर जो है बहुत ही खूबसूरत है, हमें खूबसूरत लग रहा है, तनवीर का आके इधर रहो ना ज़रा लग पता जाएगा।
एग्जैक्टली <laughs> ये इनका गांव है जी, कोटला तहसील।
वाह भाई तनवीर, बहुत खूबसूरत आपका गांव है, आपके गांव की तो हमें सैर के लिए आना चाहिए, है ना जी?
हम्म
कितनी खूबसूरत ड्राइव है और आसमान से बातें करते दरख्त हैं और दरख्त बादलों से ऊपर हैं, घर बादलों से ऊपर है।
क्या बात है। <laughs>
ये तो एक आइडियल सिनेरियो है तनवीर जहां आप रह रहे हैं माशाल्लाह।
और हाइट है तो मौसम भी अच्छा होगा।
एग्जैक्टली, लेकिन सर्दियों में भी कुछ पता लगता होगा मौसम का।
<laughs> पता लगता होगा। हम गर्मियों में चले जाएंगे घूमने, इसमें क्या।
<laughs>
Thank you so much ji Tanveer. Asif Ali ने मामू कांजन से हमें पिक्चर्स भेजी हैं, आइए देखते हैं आसिफ ने क्या भेजा हमें।
वाह जी वाह, आसिफ आपका ये जो प्यारा सा दोस्त है भाई, इस
इसने तौसीक का दिन बना दिया है आज। He is a dog lover और जब कोई पिक्चर आ जाती है, इनफैक्ट किसी भी पेट की आ जाती है, तो तौसीक के फेस पे एक स्माइल होती है।
<laughs> <laughs> लेकिन बहुत ही खूबसूरत आपका ये दोस्त है, लेकिन आपने हमें आसिफ इसका नाम नहीं बताया है ना जी?
एग्जैक्टली, इसका नाम नहीं बताया।
तो इनका नाम बड़े ही ग्रेसफुल शख्सियत हैं। और देखो जी, तोतों का भी शौक है, लव बर्ड, वेरी नाइस।
<laughs> इस पे जो हमारे प्रोड्यूसर है राशिद साहब, वो बहुत खुश होंगे, वो तोतों के शौकीन है।
हाँ जी, वो राशिद जो हमारे प्रोड्यूसर है फौरन बोला, कहता है लव बर्ड नहीं है ये।
<laughs>
अच्छा जी, फिर क्या है ये? बजरी क्या है जिसको बजरी तोता कहते हैं।
बजरी तोता।
हाँ तो अच्छा, लव बर्ड और बजरी फर्क होता है? मैं तो हमेशा एक ही समझता रहा हूँ, देखने में तो एक जैसे लगते हैं। <laughs> बहरहाल भी बहुत खूबसूरत आपका शौक डॉग्स का भी है और पैरट्स का भी है, इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन। लेकिन आप हमें ये भी बताएं ना, इनकी आपस में दोस्ती है कि नहीं है ना, आपस में इन खेलते हैं, इनकी गुफ्तगू है या नहीं है?
हम्म बिल्कुल जी। जवेरिया शहजादी ने मुल्तान से हमें पिक्चर्स भेजे, आए देखिए जवेरिया ने क्या भेजा।
जवेरिया ने जनाब आर्ट वर्क वाह जी वाह। भाई ये देखें ना ये रुबाब का और आयज़ा का जो सेगमेंट है वो बड़ा ही पॉपुलर जा रहा है इसलिए कि आप इनसे सीखते हैं और फिर खुद आर्ट क्रिएट करके भेजते हैं।
जी।
अब्दुल्ला कितना अच्छा काम
बिल्कुल और जो वेरिएशंस है इसके अंदर ठीक है ना हर उसमें पेपर के साथ भी काम किया हुआ है और बड़ा खूबसूरत।
एग्जैक्टली।
है। वेरी गुड जवेरिया शाबाश।
और मुझे अच्छी चीज़ ये लगी कि खुद से भी लोग क्रिएट कर रहे होते हैं।
हम्म।
हमने सिर्फ फ़ैन बनाना सिखाया था, पेपर फ़ैन, उससे नई नई चीज़ें खुद से लोग क्रिएट करके हमें भेज रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है, आप अपने एक्सपीरियंसेस हमसे शेयर कर रहे होते हैं। मरियम ने मरी से पिक्चर्स भेजी, आइए देखते हैं मरियम ने क्या भेजा है। हम्म, मरी मरी की बात आती है तो मज़े का मौसम और ठंड और नेचर ये आपके माइंड में आ रहा होता है, और वो पिक्चर्स भी वही हैं।
वाह जी वाह खूबसूरत।
देखें जी।
एग्जैक्टली. ये तो ये ये तो मुझे तो मैं, मैं अच्छा मैं बताता हूँ क्या नज़र आ रहा है लेकिन अब आपने पूछा सबीन से है कंट्रोल रूम तो सबीन तो बताओ ये क्या नज़र आ रहा है।
नहीं, मैं जी मुझे तो पत्ते नजर आ रहे हैं मुझे।
सबीन ये लाल ये चेरीज हैं सबीन।
<laughs> ये जो ये जो स्क्रीन दूर पड़ी होती है ना, या ये बहुत बहुत फायदा।
नहीं पहले बताओ चेरीज हैं ये।
नहीं ये चेरीज नहीं है, पता नहीं मुझे तो फूल लग रहे हैं, कुछ रेड रेड लग रहा है।
ये क्या है? <laughs> स्ट्रॉबेरीज है ये।
मुझे
<laughs> यहाँ से वहां तक मुझे नजर नहीं आ रहा।
शुक्र करो तुमने नहीं कहा चार तो रेड रंग के तोते बैठे हुए।
<laughs>
अच्छा ये देखो सबीन कितने अच्छे सेब है ना?
है ना, ये देखें मुझे दूर से मुझे लग रहा था शायद अमरूद है।
<laughs> अच्छा भाई बहुत खूबसूरत अंगूर और ये तो यम यमी लग रहे हैं लेकिन मुझे लग रहा है अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है हल्के से तुर्श होंगे।
<laughs> हम्म।
हाँ।
लेकिन thank you very much आपने ज़रा डिफरेंट सी तस्वीर हमें भेजी।
बिल्कुल जी, thank you so much pictures भेजने के लिए, मेरा इम्तिहान लेने के लिए। <laughs> आप पढ़ते हैं कुछ मैसेजेस की जानिब। सानिया ने कराची से मैसेज भेजा है। सानिया कहती हैं तौसीक सर और सबीन आपी आज का मेन्यू तो बहुत ज़बरदस्त लाए हैं आप। रुबाब आपी के सेगमेंट को मैंने बहुत इंजॉय किया। आप और आपके क्लास फेलो तो के तो हम बहुत फ़ैन हैं। नोवेरा की बात हो रही है।
जी नवेरा की बात।
और अब्दुल्ला भाई का दोबारा शो में आना बहुत अच्छा लगा, प्लीज़ अच्छी खाला को भी बुलवा दें।
Thank you thank you जी जी हाँ।
Abdullah देखें आपके कितने फैंस हैं है ना? हम जब आपको आप बुलाते हैं तो आप फिर आप फिर आप नखरे करते हैं फिर आप हमें एटीट्यूड दिखाते हैं
<laughs>
नहीं तो ये पूछे तो नखरे क्यों
नहीं ऐस, ऐसी
फिर आप
करते हैं?
बात तो बिल्कुल भी नहीं है।
स्टार बन जाते हैं।
नहीं मैं मैं सिर्फ इसके जवाब में कहूँगा कि बहुत बहुत शुक्रिया और दूसरा ये कि आप जब बुलाते हैं तो मैं यहाँ पर ज़रूर आता हूँ।
बिल्कुल और आपने अच्छी खाला को याद किया। जी बिल्कुल अच्छी खाला भी आप सबको बहुत याद करती रहती हैं और बिल्कुल अल्लाह मियाँ उनको सेहत दे तो जल्द उनको किसी दिन प्रोग्राम में बुलवाएंगे।
बिल्कुल जी, सहर ने अटक से मैसेज भेजा है। सहर कहती हैं अस्सलाम वालेकुम तौसीक भाई, मैंने आपको बहुत मिस किया। और वो कहती हैं कि उनकी एक रिक्वेस्ट है Rising Pakistan के प्लेटफॉर्म से पीटीवी को रिक्वेस्ट है। वो कहती हैं कि सोना चांदी ड्रामा जो है अगर वो मुमकिन हो तो वो दोबारा से दिखा दें, और आपकी पूरी टीम को बहुत ज़्यादा सलाम और बहुत सारी दुआएं।
भाई बहुत अच्छी आपने फरमाइश की है सहर मुझे भी सोना चांदी बहुत पसंद है और मेरा ख्याल है वो जनरेशन मेरी तरह जिन्होंने उसका फर्स्ट रन देखा था लेकिन पाकिस्तान टेलीविज़न पीटीवी री रन्स में भी अक्सर कभी धूप किनारे कभी अनकही तन्हाइयाँ कभी वारिस कभी सोना चांदी बेशुमार ड्रामे हैं जो हमारे क्लासिक्स में हैं, वो कभी ना कभी आपके लिए रीरन करता रहता है। तो इसलिए मेरा ख्याल है अब आपकी जनरेशन भी या सबीन की जनरेशन भी सोना चांदी से वाकिफ़ है। लेकिन यहाँ मैं ये ज़रूर कहता चलूँ कि आप हमारा जो यूट्यूब चैनल है उस पर जाइए, यूट्यूब के ऊपर सोना चांदी आपको मिलेगा, आप इसको एंजॉय करें। बहुत अच्छा सेंसिबल मुन्नू भाई का लिखा हुआ वो ह्यूमर है, उसमें तंज भी है, मज़ाह भी है और आपको एक सोसाइटी से जुड़े हुए कैरेक्टर्स नज़र आएंगे। आजकल के ड्रामे भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन उसमें ज़रा ज़रा शोशा ग्लैमर है, शशका मशका ज़्यादा होता है। तो सोना चांदी बिल्कुल एक आम आदमी, एक आम औरत की कहानी है, आप ज़रूर एंजॉय करें। सहर ने हमें सोना चांदी रेकमेंड किया, हमने सोचा ये रिकमेंडेशन आप तक भी पहुंचाई जाए।
बिल्कुल जी, आयशा साजिद ने हमें आरिफ वाला डिस्ट्रिक्ट पाक पत्तन से मैसेज भेजा। आयशा कहती हैं अस्सलाम वालेकुम तमाम टीम को और तमाम देखने वालों को भी, सारी ऑडियंस को भी Rising Pakistan की बहुत ज़्यादा सलाम। वो कहती है कि मैं तब से आपका शो देख रही हूँ जब इसका नाम था ब्रेकफास्ट एट होम, और मुझे आपका शो बहुत पसंद है।
हम्म
अल्लाह आप सबको फूलों की तरह मुस्कुराता रखें, आमीन। और वो कहती हैं आपके शो से बहुत कुछ सीखती हूँ, जैसे कि कॉन्फिडेंस एंड किस तरह से कम्युनिकेट किया जाता है।
भाई थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। जीते रहें, खुश रहें और I am so happy कि कॉन्फिडेंस जो है ना उसकी तरफ आपने हमारी तवज्जो दिलाई। और ये आजकल डिजिटल दौर के अंदर जब हर वक्त हम स्क्रीन में घुसे रहते हैं, फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप, आईपैड, इंसान से इंसान का राब्ता कम हो गया है।
हम्म।
तो वो लोग जो डिजिटल दुनिया में बड़े कॉन्फिडेंस के साथ टक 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 कमेंट्स कर रहे होते हैं, पोस्ट कर रहे होते हैं, जब उनको इंसान से इंसान से रब्त हो, बात करनी पड़े तो वो ज़रा एतमाद का इजहार नहीं कर पाते, कॉन्फिडेंस लूज़ कर जाते हैं। और यही हमारे इस प्रोग्राम का मकसद भी है कि ऐसे बच्चे आपके लिए हम लेके आएँ, ऐसे बड़े लेके आएँ, ऐसे सेगमेंट होस्ट लेके आएँ जिनको सुनकर, जिनको जानकर आप कुछ ना कुछ सीख सकें। So thank you very much. हम अब बढ़ेंगे जनाब एक छोटे से ब्रेक की जानिब।
एक मैसेज और है, एक मैसेज, छोटा सा मैसेज है, मैं चाहती हूँ वो हम शामिल करके ही फिर हम ब्रेक की तरफ चलते हैं।
अच्छा, एक मैसेज और है। ओके okay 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 okay
हिना चौधरी ने बुरे वाला से मैसेज भेजा। हिना कहती है अस्सलाम वालेकुम तौसीक सर और सबीना पी, मैं आपका शो रोज़ाना देखती हूँ। मेरे घर वाले जब नाश्ता कर रहे होते हैं तो मैं टीवी लगाकर हम सब बैठ जाते हैं और शो देख रहे होते हैं। कहती हैं आपके तमाम सेगमेंट्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं। कल जो हमारी ठेकेदार साहिबा आई थी उनका बहुत अच्छा फीडबैक आया है, लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और उनकी वो कहती हैं कि उनको भी आपने बुलाकर बहुत अच्छा किया।
बिल्कुल
और इसके अलावा वो कहती हैं कि मैं जब बैठी होती हूँ, नाश्ता कर रही होती हूँ, सब लोग साथ होते हैं, तो वहाँ पर मैं अचानक से हंसना शुरू कर देती हूँ, जिसको मुझे देख कर सब लोग परेशान हो जाते हैं कि क्या है, क्योंकि मैं आपकी बातों से कनेक्ट कर पा रही होती हूँ।
हम्म हाँ, तो ये तो आपका एयर मतलब हेडफोन्स लगा के हमारा शो सुन के बाकी लोग नहीं सुन रहे होते, उनको भी सुनाए। और
वो कहती है वो ज़्यादा कनेक्ट कर रही होती है जब हम बातें कर रहे होते हैं, रेगुलर व्यूअर है।
अच्छा, ग्रेट नहीं है ना, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। साथियों, आज वक्त कम है और मुकाबला सख्त, जैसे कि प्रोग्राम के आगाज़ में हमने कहा था। अब्दुल्ला, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हम चल के लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो डॉक्टर जी एम चौधरी साहब हमारे साथ होंगे, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक लीडिंग एडवोकेट हैं। इसके अलावा उनका पीएचडी इंटरनेशनल रिलेशंस में है, चार इसके अलावा उन्होंने मास्टर्स कर रखे हैं हिस्ट्री में, इंग्लिश में, पॉलिटिकल साइंस में और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस में। लेकिन आज चौधरी साहब से, डॉक्टर साहब से हमने एक स्पेशल नशिस्त रखी है कि आपको लॉ यानी कानून को एज करियर अपनाने में वो हमें टिप्स भी देंगे, अपॉर्चुनिटीज़ बताएंगे। आगे करियर है, पैसा है कानून में आजकल लॉ करने के बाद कानून की दुनिया में इस फील्ड में आने में या नहीं है, इस पे बात होगी इस ब्रेक के बाद।